Hanuman ji महाराज एक ऐसे देवता जो ज्ञानियों में सबसे श्रेष्ठ हैं। ज्ञानी नामाग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानराणाम धीसम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। इस दुनिया में सबसे बढ़िया कोई वक्ता है तो वो हनुमान जी है। रामचंद्र गुण बरने लागा, सुनतहि सीता कर दुख भागा। अच्छा, दुनिया में सबसे बढ़िया श्रोता katha का कौन है? प्रभु चरित्र सुनबे को रसिया, राम लखन सीता। तो katha के सबसे बढ़िया श्रोता श्री हनुमान जी हैं। ऐसे हनुमान जी के चरणों को प्रणाम, दादा गुरु जी को प्रणाम, बागेश्वर बालाजी को प्रणाम, सन्यासी बाबा को प्रणाम। प्रार्थना है यहाँ राजो दास पर कृपा करो। <clears throat> हमारे दक्षिण भाग में धरती के चलते फिरते भगवान सभी संत विराजमान हैं। संतों के चरणों में नाक रगड़कर दंडवत प्रणाम स्वीकार हो। आचार्य भूदेवों के चरणों में भी नाक रगड़कर दंडवत प्रणाम स्वीकार हो। एवं तीनों पंडाल फुल हैं पागलों से। कुछ लोग जब हम गाड़ी में आ रहे थे तो हमारे इस katha की यजमान नकुल जी बता रहे थे, बोले महाराज जी जितने अंदर हैं उससे कहीं 3 गुना बाहर है। तो जो कुछ लोग खड़े हैं, कुछ लोग आगे आने के लिए लड़े हैं, फिर भी बालाजी के दरबार के सामने अड़े हैं। और देश विदेश में संस्कार टीवी चैनल और बागेश्वर धाम चैनल के माध्यम से जो जो katha सुन रहे, आप सबको कलिकुल शेखर पावनावतार गोस्वामी तुलसीदास जी की एक चौपाई के साथ, सिया राम मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम
जोरी जुग पानी,
करहूं प्रणाम जोरी जुग पानी। सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम।
साधु जी,
सीताराम।
ओ साधु जी कैसे हो? अब तो हम अभी लंदन से आए वापस, तो अंग्रेजी में पूछ सकते how are you, <laughs> वैसे हमारी अंग्रेजी बहुत ऊंचे लेवल की है, अगर अंग्रेजी जिंदा होगी और हमारी अंग्रेजी सुने तो वो आत्महत्या कर ले, ऐसी अंग्रेजी है। तो ठीक हो, लेट हो गए हम, आप तो भय नहीं, लेकिन करवाने वाले आप ही हो। हम तो 4 बजे चल दिए थे जहां निवास था, लेकिन हनुमान जी की विचित्र लीला, पता लगा कि जहां से जाना रोड जाम, फिर बदल करके प्रशासन महोदय बदल करके ले आए, तो हम सोते आए गाड़ी में, हमके ले चलो। तब जाके फिर सिमरिया वाले हनुमान जी के दर्शन मिले। लेकिन देर आए पर आए। तो एक बात बताएं, सच में सिमरिया वाले बालाजी ने बुलाया है और छिंदवाड़ा के पागलों को katha सुनाने की कृपा भी वही करेंगे। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री आप श्री कमलनाथ जी जब बागेश्वर धाम फरवरी में गए तो बस उनकी और हमारी इतनी ही बात हुई कि आप सिमरिया कब आ रहे हैं हनुमान जी महाराज के दर्शन करने। ये अद्भुत बातें। तो हमने कहा लोग तो आते हैं तो कहीं पर्चा, कहीं कुछ, कहीं चर्चा। आप तो आपने बड़ी विनम्रतापूर्वक कहा महाराज जी आप सद्बुद्धि बनी रहे हमारी, और आप सिमरिया वाले हनुमान जी के दर्शन करने आओ, जो आज से 15 साल पहले पूरे भारत में 101.8 फीट ऊंचे हनुमान जी महाराज का दिव्य विग्रह है। तो हमें जैसे ही सुना हमको बहुत आत्मिक सुख मिला। हमने कहा कि बालाजी की कृपा होगी तो हम katha सुनाने जरूर आएंगे। और आज वो समय आ गया, माध्यम आप बन गए, बुलाया बालाजी ने है, पर हकीकत तो यह है कि छिंदवाड़ा के पागलों को पुनः राम के प्रति पागल बनाने के लिए हम आए हैं। और आप जब बोल रहे थे तो आप कह रहे थे कि अब आप ऐसा वचन दीजिए कि आते रहें, तो अब इन पागलों को छोड़कर जाएगा भी कौन है? <laughs> इन पागलपन को देखकर भला इन बिगड़े दिमागों में भरे अमृत के लच्छे हैं, अरे हमें पागल ही रहने दो, ऐसे पागल ही अच्छे हैं। तो धन्य है हनुमान जी। और इस katha में एक और आनंद है, आदिवासी गौरव सम्मान दिवस के पावन उपलक्ष्य के लिए इस katha का आयोजन करवाया जा रहा है। ये बड़े गौरव की बात है। जो प्रकृति के पूजक हैं, प्रकृति के उपासक हैं और प्रकृति से ही परमात्मा की प्राप्ति होती, जिनके लिए राम बन गए, और राम बन गए तो राम भी बन गए।
राम बन गए तो राम भी बन गए। ऐसे आदिवासियों के बीच धन्य है इनकी कुल देवी, आदिवासी भाइयों की कुलदेवी भगवती परम भक्ति मता माता माता सबरी हमारे भारत के गौरव का इतिहास है, जिन्होंने प्रभु श्री राम को भी झूठे बेर खिलाए हैं। तो यह katha पूरे भारत में एक अनूठी होगी कि आदिवासी गौरव दिवस सम्मान, गौरव सम्मान दिवस के उपलक्ष्य में इस katha का आयोजन किया जा रहा है। और हम लोग 3 दिन तक हनुमान katha, हम तो अज्ञानी मूर्ख हैं, अनपढ़ हैं, आप लोग तो समझदार हो, छिंदवाड़ा के लोग तो और समझदार हैं, तो आप लोग तो समझदार हो, पर जितनी हमसे बनेगी टूटी फटी सुंदर कांड पर katha सुनाएंगे। एक बात बोले, कह दो, बोलो ना पैसा लगता है ना रुपया लगता है, राम राम बोलिए बड़ा अच्छा लगता। क्या पैसा लगता है भैया, ना रुपया लगता है, लेकिन राम राम बोलिए बड़ा अच्छा
लगता है।
लोग हमसे पूछते कि आप हनुमान जी की ही महिमा क्यों इतनी गाते हो? हमने कहा सुनो, हनुमान जी हैं पवन पुत्र, इस पूरी दुनिया में ऐसा कौन है जिसे हवा की जरूरत ना हो? तो हवा सबको आवश्यक है। उसी प्रकार जिसका कभी ना हो अनुमान गलत, उसी को कहते हैं हनुमान भगत। जो अपने मान सम्मान अपमान को अलग कर दे उसी को हनुमान कहते हैं। ऐसे हनुमान जी महाराज, क्या कहना, देखो बुरा मत मानना, पैसा आपको ऊपर ले जा सकता है, लेकिन पैसे को आप ऊपर नहीं ले जा सकते। पैसा आपको ऊपर ले जा सकता है, हाँ भाई ठीक है, ज्यादा पैसा हो जाएगा, लो बाहर में गो चील गाड़ी में उड़ो। चील गाड़ी मतलब हवाई जहाज, हमारी बुंदेलखंडी भाषा में हमने उसका न्यू नेम निकाला, चील गाड़ी। तो चील गाड़ी, पैसा में पैसा आपको ऊपर ले जा सकता, लेकिन पैसे को आप ऊपर नहीं ले जा सकते। तो इसीलिए हम आपसे कहते हैं, कोई हमसे पूछे धन क्या है, जिंदगी भर धन धन करो, बाद में जब 13वीं का कार्ड बनेगा तो निधन ही लिखेगा।
है? जब कार्ड बनता है तो उसमें लिखते हैं अमुक। अच्छा एक और हद है, निधन, कोई धन नहीं। और अच्छा धन क्या है? ना पैसा लगता है ना रुपया लगता। हाँ हाँ हाँ, राम राम बोलिए बड़ा,
अच्छा लगता,
क्या बोलिए? हाँ जी, राम राम बोलिए।
बड़ा अच्छा लगता।
एक बात और, जिस इंसान ने ग्रंथ का और संत का सम्मान किया, हनुमान जी की कृपा को वही पा जाता है। hanuman ji की katha सुनाने का मतलब है हनुमान जी के गुणों को सीखना। katha सुनने का विषय नहीं है, जीवन में उतारने की विषय है। सुनते तो बहुत लोग हैं, बहुत से लोग हमें मिलते, हम कहते भाई katha सुनो, गुरुजी बुढ़ापे में सुनेंगे, ठटरी के बारे। बुढ़ापे में हम राम कहेंगे तो आम सुनाई देगा। भगवान की katha तो जब जाग जाओ तभी सवेरा, और भगवान की katha जैसा सुख कहां प्राप्त होगा। आहा, धन्य है वीर बजरंग बली, इनकी सेवा का क्या कहना। हनुमान जी महाराज केवल एक ऐसे देवता हैं जिनकी पूजा करने से सभी देवताओं का फल मिल जाता है। हनुमान चालीसा पढ़िएगा। और देवता चित्त न धरई, हनुमत से सर्व सुख है। और देवता ध्यान भी नहीं देते, देखते भी नहीं। शंकर जी की पूजा करो, पता चला शंकर जी देख रहे, आंखें खोल रहे कि नहीं खोल रहे। लेकिन हनुमान जी, लोग कहते हैं हनुमान जी बहुत कठोर हैं, हम कहते हैं हनुमान जी जैसा विनम्र इस दुनिया में कौन हो सकता है। क्यों? साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम। एक बात भारत के लोगों याद रखना, भारत के लोग हमसे पूछते हैं कि आप katha के माध्यम से, पढ़े लिखे लोग हमारे पास आते तो कहते हैं katha के माध्यम से देना क्या चाहते हैं। हमने कहा हम katha के माध्यम से आज तक तथा कथित लोगों ने भारत वालों को अध्यात्म के नाम पर भूत पकड़ाए हैं, हम भारत के लोगों को भगवान पकड़वाएंगे। भगवान क्यों? आहा, भगवान इसलिए, भगवान ही एक ऐसा सहारा है, जब कोई काम नहीं आता है तब परमात्मा की कृपा ही काम आती है।
दूसरी बात, हम लोग katha तो सुनते हैं लेकिन केवल पंडाल में। याद रखना, नाव जब समुद्र में चलती है तो कई गिलियन पानी उस समुद्र में होता है, लेकिन लाखों करोड़ों गिलियन पानी छोटी सी नाव का कुछ नहीं बिगाड़ पाती। कब तक? जब तक पानी नाव में नहीं आ जाता। कब तक? जब तक पानी नाव में नहीं आ जाता। नाव में पानी आते ही थोड़ा सा जल भी नाव को डुबा देती है। वही हम तुमसे कहना चाहते, जिंदगी में कितना भी तनाव रहे तुम्हारा कोई बाल बांका नहीं कर सकता जब तक उस तनाव को तुम अपने हृदय में नहीं रखोगे। हृदय में भगवान को रखोगे तो कोई तुम्हारा बाल बांका नहीं कर पाएगा। इसीलिए इस katha का सूत्र है, ना पैसा लगता है, क्या ना रुपए, और राम राम बोलिए बड़ा।
प्यार लगता है, अच्छा लगता है।
एक बात और, भगवान ने हमें बनाया तो दो कान दिए। कितने कान? अच्छा, मुंह कितना? कितने कान? दो, मुंह। अच्छा, ब्रह्मा जी की कारीगरी देखो कितनी खतरनाक। कान, कान में सुनाई देता है छिद्र से, सुराग से, लेकिन ये मडगार ऊपर लगा दिए, ये सूपा जैसे पंखा, इनकी क्या जरूरत थी? दोनों तरफ ये जो लगा दिए, क्या जरूरत थी? ब्रह्मा जी को पता था कि कलयुग में आदमी चश्मा लगाएगा, टांगेगा कहां? तो कान दो, मुख एक। बात बहुत राज की है, मतलब भगवान कहना चाहते सुनो ज्यादा कहो कम। और सुनो क्या, गाना नहीं कि फलाना बदनाम हुआ ढेकाने के लिए। कई लोग वो लगा लेते हैं, क्या बोलते हैं उनको, दोनों तरफ में, हाँ यूट्यूब, हाँ ब्लूटूथ, हाँ ब्लूटूथ लगा लेते हैं। अब लगी उनसे कहो सीताराम। हम अभी विदेश गए, विदेश में एक अमीर आदमी ने कहा गुरुजी घर आइए, चरण रखिए। हम कहा रख देंगे, हम तो फ्री हैं, भारत के आदमी, बुंदेलखंडी आदमी। हम गए, उसका लड़का अंग्रेजी, फुल अंग्रेजी, और कान में लगाए और ऐसे ऐसे कर रहा। हमने कहा देखो इसको फिट के दौरा आ गए, मिर्गी आ गई है। तब उसके पिताजी ने कहा मिर्गी नहीं आई, डिस्को डांस सुन रहा है। हम कहा ठटरी बड़ा है? तो कान दो, लेकिन कान सुनने के लिए क्या दिए? कान दिए सुनबे को सत्संग, है? सो जीभ दई भज मोहन को। जीभ क्यों दी? जीभ गाली बकने के लिए नहीं। आहा, कान का सदुपयोग भगवान की katha सुनने से है, मुख का सदुपयोग भगवान के गीत गाने से है। इसीलिए ना पैसा लगता है ना रुपया लगता है, परंतु राम राम बोलिए बड़ा।
अच्छा लगता है।